हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का lecture video लेकर आ गया हूं, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारे एट्थ स्टैंडर्ड के लिए साइंस सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर नंबर चल रहा था दोस्तों, जिसका नाम है chapter number 14 measurement and effect of heat. आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 2 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि हमने जो चैप्टर की शुरुआत जो की थी ना प्रीवियस दिन में, तो हमने एक चीज पढ़ा था कि यार ये हीट जो होता है ना, इसके बहुत सारे इफेक्ट होते हैं। पहली बात तो हमने समझा था कि हीट का मतलब क्या होता है, क्या क्या टर्म्स एंड टेक्नोलॉजीज होते हैं इसमें, एंड सोर्सेज क्या होता है, कहां कहां से हीट आता है। जैसे हमने देखा था कि sun is the major source of heat, ये हमने देखा था ना। आपने अगर अभी तक नहीं देखा है प्रीवियस वीडियो तो जाके देख लेना, बहुत ही कंसेप्चुअल वीडियो था, तो आपको समझ में आ जाएगा। तो पहला लेक्चर तो वो हमने देख लिया। सेकंड लेक्चर में हम लोग को पढ़ना है दोस्तों, क्योंकि लास्ट लेक्चर नंबर 1 में हम लोग ने एंडिंग में एक फॉर्मूला देखा था दोस्तों, relationship between degree Celsius, Kelvin and Fahrenheit. ये एक फॉर्मूला हमने देखा था दोस्तों, एंड वो फॉर्मूला में क्या है वो दोस्तों यहाँ पे मैं लिखा के दूंगा, क्योंकि यही फॉर्मूला के बेस पे हम लोग क्या करेंगे, आज के दिन एक न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे, फिर आगे का टॉपिक मैं आपको लेने वाला हूं, ठीक है। तो फॉर्मूला क्या है, किस प्रकार है, एफ माइनस थर्टी टू एक फॉर्मूला है हमारा, जो कि हमारा फ़ारेनहाइट और डिग्री सेल्सियस का रिलेशन बताता है, ये एक फॉर्मूला है। एंड दूसरा फॉर्मूला जो है, ये तो फ़ारेनहाइट और सेल्सियस के बीच का फॉर्मूला है। दूसरा फॉर्मूला जो है K is equal to C plus two seventy three point one five, ठीक है ना, ये हमारा एक फॉर्मूला है, ठीक है ना। अब ये फॉर्मूले के हेल्प से, ये दोनों जो फॉर्मूला मैंने आपको लिखा दिया, एक ये वाला फॉर्मूला, एक ये वाला फॉर्मूला, ये दोनों ही फॉर्मूले के हेल्प से एक छोटा सा न्यूमेरिकल आपको बताऊंगा कि अगर आपको कोई पूछता है कि कुछ टेम्परेचर डिग्री में है तो उसको फ़ारेनहाइट में कैसे कन्वर्ट करें, कुछ टेम्परेचर डिग्री में है उसको केल्विन में कैसे कन्वर्ट करें, तो ये सभी चीज हम लोग इसको सॉल्व कर पाए, इसके लिए मैं आपको ये चीज सिखाना चाहता हूं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है इस पर्टिकुलर एट स्टैंडर्ड के हिसाब से बात किया जाए तो, ठीक है। और आपको एग्जाम में भी पूछ सकता है कि कन्वर्ट करके दिखाओ। तो एक क्वेश्चन मैं आपको लेना चाहता हूं कि लेट सपोज हमें एक टेम्परेचर दिया हुआ है फ़ारेनहाइट में, ठीक है ना, एक टेम्परेचर दिया हुआ है हमारा फ़ारेनहाइट में, जो फ़ारेनहाइट का जो टेम्परेचर है वो हमें दिया हुआ है 68 डिग्री फ़ारेनहाइट, ठीक है ना, 68 डिग्री फ़ारेनहाइट का हमें फ़ारेनहाइट का टेम्परेचर दिया है, और हमें पूछा है तुम ना डिग्री सेल्सियस में इसको कन्वर्ट करके दिखाओ और केल्विन में कन्वर्ट करके दिखाओ, ठीक है। तो फ़ारेनहाइट में हमें पूछा गया है, फ़ारेनहाइट में दिया हुआ है, डिग्री सेल्सियस और केल्विन में कितना होगा 68 डिग्री फ़ारेनहाइट, वो हमें कैलकुलेट करना है, जो कि बहुत सिंपल माना जाता है। तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, हमारे पास एक फॉर्मूला है जिसमें फ़ारेनहाइट और सेल्सियस का क्या है, रिलेशन है, तो मैं ये फॉर्मूला यूज करता हूं। सबसे पहला वाला क्या है formula, F minus thirty two divide by nine is equal to C upon five. इसमें एफ का वैल्यू मुझे पता है 68 डाल दो, 68 minus thirty two divide by nine is equal to C upon five. तो सी का वैल्यू हम लोग निकाल सकते हैं, कैसे निकालेंगे, यहां पे देखो 68 माइनस 32 कितना हो जाएगा, सबसे पहले 68 में से 32 गया, बचेगा आपका थर्टी सिक्स बचेगा, नीचे आ गया nine is equal to C by five, ठीक है। अब ये नाइन वन जा नाइन हो जाएगा, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स और फाइव फोर जा ट्वेंटी, यानी कि सी जो है आपका कितना आ रहा है, ट्वेंटी आ रहा है, यानी कि ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस आपका वैल्यू है। अगर कोई भी डिग्री सिक्सटी एट फ़ारेनहाइट में दिया है, कन्वर्जन बता रहा हूं मैं, 68 डिग्री फ़ारेनहाइट में दिया है, तो हमने इसको कन्वर्ट कर लिया कि वो चीज डिग्री सेल्सियस में कितना होगा, 20 डिग्री, यानी कि 20 डिग्री का मतलब, 20 डिग्री सेल्सियस का मतलब होता है 68 डिग्री फ़ारेनहाइट। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया होगा किस प्रकार हमने फ़ारेनहाइट को सेल्सियस में कन्वर्ट किया, 68 डिग्री फ़ारेनहाइट को सेल्सियस में 20 डिग्री सेल्सियस में कन्वर्ट किया। अब सेम वही चीज केल्विन में कन्वर्ट करना है, तो केल्विन का भी फॉर्मूला पता है, पता है मुझे क्या है, kelvin is equal to C plus two seventy three point one five, ये फॉर्मूला पता है, और सी का वैल्यू अभी अभी हमने निकाल लिया 20, तो केल्विन कितना आ जाएगा, सी कितना है हमारा, सी अभी अभी निकाला हमने, कितना आ रहा है, 20 डिग्री आ रहा है, तो 20 प्लस two seventy three point one five कर दो, आपका केल्विन का वैल्यू आ जाएगा, जो कि आ रहा है, कितना आ रहा है दोस्तों, ट्वेंटी प्लस टू सेवेंटी थ्री कितना होता है, टू नाइनटी थ्री आ जाएगा, ठीक है। तो two ninety three point one five जो है आपका किसमें आ गया, केल्विन में आ गया। तो ये आपका एक और टेम्परेचर मिल गया, यानी कि ये अड़सठ डिग्री फ़ारेनहाइट जो होगा सेल्सियस में 20 डिग्री सेल्सियस होगा और केल्विन में कितना होगा, 293.15 केल्विन होगा। क्लियर है दोस्तों? तो इसी प्रकार जो भी तरीके से एग्जांपल आपको पूछा रहेगा, जो भी आपको नंबर दिया रहेगा, उसके हिसाब से आप कैलकुलेट करके निकाल सकते हो। बहुत ईजी है, इसमें कोई भी चिंता करने की बात नहीं है। क्लियर है दोस्तों? तो पूरी उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ गया होगा। अब चलते हैं हमारे अगले टॉपिक की तरफ, जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक माना जाता है, जो कि है हमारा, हम लोग बात करेंगे यहाँ पे बहुत सिंपल तरीके से जो टॉपिक है वो है हमारा थर्मामीटर। तो आपको पता है दोस्तों, हमने लास्ट लेक्चर, प्रीवियस जो लेक्चर था हमारा, लेक्चर नंबर वन था, उसमें भी आपको एक एक्सप्लेन किया था हमने कि कोई भी टेम्परेचर अगर है तो टेम्परेचर को मेजर करने के लिए जो डिवाइस होता है उसको हम लोग बोलते हैं थर्मामीटर। अब ये जो थर्मामीटर है वो एग्जैक्टली कैसे मेजर करता है और क्या-क्या चीजें इसके अंदर होती है वो मैं थोड़ा सा आपको बारीकी से बताना चाहता हूं कि what do you mean by thermometer. तो इसके लिए मैं क्या करता हूं, सबसे पहले ये चीज को रफ कर लेता हूं। उम्मीद करता हूं आपने नोट डाउन कर लिया होगा ये चीज, या फिर आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, ठीक है ना दोस्तों। ओके, ये चीज आपको क्लियर हो गया। अब थोड़ा सा यहां पे बताने की कोशिश करता हूं मैं आपको कि क्या होता है थर्मामीटर, ठीक है। चलो हेडिंग डाल लेते हैं, थर्मामीटर, थर्मामीटर। अब थर्मामीटर आपने सभी ने देखा है, हाथ से टच भी किया होगा थर्मामीटर, एंड सभी को पता है what do you mean by thermometer. तो thermometer is nothing but a device which is used to measure the temperature of a given object, या फिर जो भी टेम्परेचर का ऑब्जेक्ट है, ठंडा है तो ठंडा, गर्म है तो गर्म, तो हर चीज का जो टेम्परेचर को मेजर कर पाता है उसको हम लोग बोलते हैं थर्मामीटर, ठीक है ना। तो थर्मामीटर जो होते हैं बहुत सारे अलग-अलग कैटेगरीज के होते हैं। अगर मैं बात करूं, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा क्लिनिकल थर्मामीटर। तो बहुत सारे टाइप के थर्मामीटर होते हैं। एक होता है आपका क्लिनिकल थर्मामीटर, दूसरा होता है आपका लैबोरेटरी थर्मामीटर, ठीक है, लैबोरेटरी थर्मामीटर, एंड एक और टाइप का थर्मामीटर हमें देखने मिलता है दोस्तों, वो होता है यहाँ पे डिजिटल थर्मामीटर, ठीक है ना। अब ये सभी क्या होता है मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा, लैबोरेटरी क्या होता है, क्लिनिकल क्या होता है एंड किस प्रकार होता है। तो we know that कि क्लिनिकल थर्मामीटर मतलब क्या होता है कि जब भी आप हॉस्पिटल्स जाते हो, ठीक है ना, मेनली आपने देखा होगा क्लिनिकल थर्मामीटर जो होता है वो हॉस्पिटल्स में यूज होता है, ठीक है ना। तो इसका स्ट्रक्चर में एक ड्रॉ करने की कोशिश करूंगा, एक नॉर्मल सा एक आपको डंडी देखने मिलेंगे, ठीक है, यहाँ पे एक ऐसा डंडी आपको देखने मिलेगा और नीचे की तरफ आप देखोगे ना ऐसा छोटा सा एक बल्ब जैसा शेप होता है इसका, ठीक है ना, जिसके अंदर कुछ लिक्विड भरा होता है और वो लिक्विड क्या होता है दोस्तों, इनिशियली सबसे पहले इसको मर्क्यूरी यूज किया जाता था, यानी कि जो पारा होता है, हिंदी में इसको पारा बोलते हैं, मर्क्यूरी इसको नाम है, एलिमेंट का एक मर्क्यूरी एलिमेंट होता है, उसको यूज किया जाता था। और इसमें बहुत सारी रीडिंग्स होती है। रीडिंग्स की बात करो तो इसमें से लाइनिंग लाइनिंग्स आपको देखने मिलती थी, ठीक है ना, वो जीरो से लेकर स्टार्ट होता था, जीरो से लेकर टेन, फिर यहाँ पे बात करेंगे तो ट्वेंटी हो जाएगा, फिर बात करेंगे थर्टी हो जाएगा। ये बहुत छोटा लिख रहा हूँ, आपको शायद दिखाई भी नहीं देगा, लेकिन ऐसे लाइनिंग्स होते हैं, वी नो दैट, हमको पता है कि यहाँ पे इसके अंदर ये जो थर्मामीटर होता है इसके अंदर ऐसे ऐसे लाइनिंग्स होते हैं और लाइनिंग में वो मार्किंग दिया होता है, इतना छोटा मार्किंग होता है इसकी हम लोग को उसको ध्यान से देखना पड़ता है। तो ऐसे थर्मामीटर जो है मेनली पुराने जमाने में यूज होते थे, अभी भी बहुत रेयरली यूज होते हैं ये सब टाइप के जो। तो उसमें क्या होता था, मर्क्यूरी होता था। लेकिन आजकल का जो एडवांस थर्मामीटर आता है वो मर्क्यूरी के जगह पे वो लोग क्या यूज करते हैं, सीधा सीधा अल्कोहल यूज करते हैं। अब होता क्या था, तो थर्मामीटर काम कैसे करता है, कोई भी थर्मामीटर ले लो, चाहे हम बात कर ले हॉस्पिटल के केस में, लेबोरेटरी केस में, डिजिटल अभी नहीं बताऊंगा, डिजिटल में एंड में बताऊंगा। यहाँ पे डिजिटल को छोड़कर जितने भी टाइप के थर्मामीटर्स होते हैं उसमें मर्क्यूरी होता था या तो अल्कोहल होता है, करेक्ट है। अब होता यह है कि जब भी हम लोग क्या करते हैं, वो जो बल्ब होता है यानी कि जिसमें जो मेन मर्क्यूरी प्रेजेंट है या फिर अल्कोहल प्रेजेंट है, वो क्या करते हैं हम लोग, लेट सपोज मेरे पास ये समझ लो थर्मामीटर है, तो मैं क्या करूंगा, थर्मामीटर का ये बल्ब वाला जो पार्ट है उसको मेरे अंडर आर्म्स में डाल दूंगा। अगर किसी बॉडी का टेम्परेचर चेक करना है, हॉस्पिटल्स में चेक करना है, तो आपके साथ भी हुआ होगा कि जनरली डॉक्टर्स लोग क्या करते हैं, वो थर्मामीटर को लेके ऐसे कंधे के नीचे यानी कि जो हमारा अंडर आर्म्स होता है उसके नीचे डाल देते हैं और थोड़ी देर के लिए एक मिनट के लिए छोड़ देते हैं, ताकि जो भी हमारा बॉडी का टेम्परेचर है वो क्या करे, ये जो मर्क्यूरी है वो एब्जॉर्ब कर ले। तो जैसे ही एक मर्क्यूरी का एक प्रॉपर्टी होता है, यानी कि अल्कोहल का या फिर मर्क्यूरी का एक प्रॉपर्टी होता है, जब भी उसको हीट मिलता है तो वो एक्सपांड होता है। वी नो दैट कि कोई भी मेटल्स ऐसे होते हैं जो नॉर्मली मर्क्यूरी से देखा जाए तो नॉन मेटल की कैटेगरी में आता है, लेकिन उसके पास एक प्रॉपर्टी ये है कि जब भी उसके पास हीट आएगा तो वो एक्सपांड होगा, और कितना एक्सपांड होगा उसके हिसाब से मार्किंग्स बनाए हुए हैं, जितना भी एक्सपांड होगा उतना टेम्परेचर बढ़ रहा है। तो समझ लो कि मैंने एक मिनट तक रखा और मेरा बॉडी का टेम्परेचर था सबसे पहले 37 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, चलो मान लिया मैंने 37 डिग्री सेल्सियस था, अब धीरे धीरे वो एक्सपांड होकर हो गया 45 डिग्री सेल्सियस समझ लो। तो आप सोचोगे कि 37 से 45 डिग्री पहुंच गया, यानी कि आपका बॉडी का टेम्परेचर बहुत हाई पहुंच गया, यानी कि आपको फीवर है, ठीक है ना। और जनरली ये जो मेजर करते हैं वो फ़ारेनहाइट में मेजर करते हैं, सेल्सियस में नहीं होता है। हॉस्पिटल्स में जो मेजर करते हैं ना दोस्तों, या फिर आपको बोलते हैं ना 102 डिग्री बुखार है आपको, तो 102 डिग्री सेल्सियस नहीं होता है, 102 डिग्री सेल्सियस मतलब वो बॉयल हो गया, मतलब इंसान जल जाएगा उतने टेम्परेचर में तो, ठीक है ना, तो वो उतना नहीं होता है, वो फ़ारेनहाइट में होता है। तो 102 डिग्री सेल्सियस यानी कि बहुत फ़ारेनहाइट मतलब बहुत ही कम सेल्सियस, यानी 37 से थोड़ा ज्यादा 38 39 तक जाता होगा, उससे ज्यादा नहीं जाता है, ठीक है ना। तो ये चीज मर्क्यूरी होता है या तो अल्कोहल होता है, जैसे ही वो हीट के कॉन्टैक्ट में आया, चाहे आपने मुंह में डाला उसको, चाहे आपने अंडर आर्म्स में डाला, जहां पे भी जो ऑब्जेक्ट के अंदर रखना है। कभी कभी हम लोग क्या करते हैं, एक्सपेरिमेंट करते हैं तो बीकर के अंदर कुछ लिक्विड्स होता है उसके अंदर भी डाल देते हैं ताकि टेम्परेचर देख सके कितना ऊपर जा रहा है। जितना भी टेम्परेचर ऊपर जाएगा उसका हम लोग देख लेंगे कितना मार्किंग आ रहा है, थर्टी पे आ रहा है, फोर्टी पे आ रहा है, जो भी मार्किंग रहेगा हम लोग उसको देख के समझने की कोशिश करते हैं। तो इस प्रकार जो है कोई भी पर्टिकुलर चीज का हम लोग जो टेम्परेचर है उसको मेजर कर सकते हैं, ठीक है ना।
एंड नॉर्मली क्या होता है आज के डेट में क्या है, मर्क्यूरी पहले जमाने में ज़्यादा यूज इस्तेमाल होता था, क्योंकि फिर बाद में देखा गया कि मर्क्यूरी जो होता है ना वो थोड़ा पॉइजनस होता है एंड ज़्यादा हार्मफुल भी होता है, क्योंकि अगर गलती से ये ब्रेकडाउन हो जाता है ना, थर्मामीटर टूट जाता है, तो मर्क्यूरी अगर लीक हो गया गलती से, या फिर आपके मुंह के अंदर डाला हुआ है मर्क्यूरी लीक हो गया और मर्क्यूरी आपके अंदर चला गया या फिर आपके बॉडी के कॉन्टैक्ट में भी आया तो आपको नुकसान पहुंचा सकता है, और डायरेक्ट अंदर पेट में जाता है तो वो तो पॉइजनस है, आपकी जान भी जा सकती है, बहुत ज़्यादा हार्मफुल चीज़ें हैं वो। तो इसके लिए मर्क्यूरी को रिप्लेस कर दिया गया अल्कोहल से। तो आजकल जितने भी नॉर्मली मॉडर्न थर्मामीटर आते हैं डिजिटल को छोड़ के, ठीक है ना, डिजिटल एक अलग चीज़ है वो मैं बताऊंगा, लेकिन डिजिटल को छोड़ के जितने भी टाइप के क्लिनिकल बात करें, लैबोरेटरी की बात करें, लैबोरेटरी में थोड़े बड़े बड़े होते हैं, आपने देखा होगा पाँच पाँच सौ हज़ार हज़ार डिग्री सेल्सियस वाले बड़े बड़े थर्मामीटर होते हैं। सेम उसमें भी अल्कोहल या फिर मर्क्यूरी जो है भरा होता है एंड उससे वो लोग मेजर करते हैं कि कितना अमाउंट ऑफ टेम्परेचर जो है इस रिएक्शन का हो रहा है, क्योंकि रिएक्शन ही होते हैं नॉर्मली लैबोरेटरी में, मैंने खुद देखा हुआ है। और आप भी जब इलेवंथ में जब जाओगे, जब आप एक्सपेरिमेंट करोगे केमिस्ट्री लैब में, लैबोरेटरी में जाके, या फिर आपके स्कूल में शायद अभी भी करवाते होंगे, तो आपको पता चलेगा कि कैसा होता है एक तरीके से लैबोरेटरी थर्मामीटर, जो कि केमिकल इंडस्ट्रीज, फैक्ट्रीज वगैरह में इसका इस्तेमाल ज़्यादा होता है। बट नाउ डेज क्या होता है, आजकल के ज़माने में क्या होता है, ये तो चलो यूज़ हो रहा है, क्लिनिकल यूज़ हो रहा है, लैबोरेटरी यूज़ कर रहा है, लेकिन आज के ज़माने में क्या होता है, एक नया टाइप का थर्मामीटर मार्केट में आया है जिसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों डिजिटल थर्मामीटर। उसका शेप अगर मैं ड्रॉ करने की कोशिश करूँ, लगभग कुछ इसका ऐसा शेप होता है, ठीक है ना, आप देखा होगा पेंसिल जैसा इसका शेप होता है और बीच में एक छोटा सा बॉक्स होता है और ये बॉक्स में आपका ना डिजिटली लिख के आता है। डिजिटली लिख के आना मतलब एक दो तीन ऐसा लिख के आएगा। हम लोग को देखने की जरूरत नहीं है कि ये कितने पे गया, कितने मार्किंग पे गया, वो देखने की जरूरत नहीं है। सीधा सीधा यहाँ पे जो बल्ब होता है, यहाँ पे जो भी उसका सेंसर होता है, वो सेंसर आपका सेंस करता है कितना टेम्परेचर और सीधा सीधा लिख के बता देगा। यहाँ पे इसके अंदर ये छोटा है तो यहाँ पे मैं लिख के दिखाऊंगा, सीधा सीधा लिख के दिखा देगा यहाँ पे कि 37 डिग्री सेल्सियस है, या फिर फ़ारेनहाइट की बात करें, मोस्टली तो फ़ारेनहाइट में ही होता है, तो हम लिख, लिख के दिखा देगा 98 डिग्री फ़ारेनहाइट है, ठीक, सीधा से लिख के दिखा देगा। तो 97 98 इज नॉर्मल टेम्परेचर, उससे ज़्यादा होता है तो टेंशन लेने वाली बात होती है कि बुखार हो गया। तो नॉर्मली मैंने भी यूज़ किया हुआ है डिजिटल थर्मामीटर, जो कि अक्सर हर घर में रखना भी चाहिए, बहुत सस्ता आता है, फोर हंड्रेड फाइव हंड्रेड रुपीज़ का आ जाता है, और उसको आप अपने घर पर रखोगे तो आप एक नॉर्मल रूटीन चेकअप जो है टेम्परेचर के हिसाब से वो कर सकते हो, हर एक का, आपके घर के फैमिली मेंबर्स का, आपका भी खुद का भी कर सकते हो। तो आजकल जो है नॉर्मली डिजिटल थर्मामीटर ने ये जो क्लिनिकल थर्मामीटर है ये सबको रिप्लेस कर दिया, लेकिन फिर भी जो पुराना ट्रेंड है वो तो अभी भी चलता है दोस्तों। ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा हमारा इंडिया अगर बात करें बहुत ज़्यादा आगे बढ़ गया, मॉडर्न हो गया, ऐसा तो नहीं है। तो अभी भी बहुत सारे जगह हॉस्पिटल्स में क्लिनिकली इस्तेमाल होता है, लेकिन मोस्ट ऑफ दी अभी भी डिजिटल इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि उसमें झंझट नहीं होता है, सीधा सीधा डाल दो, सेल होता है, उसमें एक बैटरी होता है, वो सीधा बैटरी को चेंज करना होता है जब भी खराब होता है, एंड जब भी वो आएगा सीधा सीधा आपको रीडिंग बता देगा कि कितना टेम्परेचर है, तो उसमें कोई भी चिंता करने वाली बात होती नहीं है। तो यही था दोस्तों थर्मामीटर के बारे में जानकारी जो कि मैंने आपको देने की कोशिश की, एंड बहुत सारी चीजें आपको यहाँ से देखने मिल जाएगी कि क्या क्या होता है थर्मामीटर एंड कौन कौन से टाइप के होते हैं। तो clinical thermometer, laboratory and digital, ये तीन मेजर टाइप के जो थर्मामीटर्स थे। उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको क्लियर हो गया होगा। एंड सेम इसी प्रकार होता है कि टेम्परेचर क्या होता है, इसके अंदर से एब्जॉर्ब होता है। कोई भी हॉट ऑब्जेक्ट अगर होता है तो हॉट ऑब्जेक्ट क्या करेगा, ये थर्मामीटर जो होता है उसके अंदर मर्क्यूरी जो भी होता है वो उसको एब्जॉर्ब करता है और सेंस करता है। कोल्ड ऑब्जेक्ट रहेगा तो वो उसके हिसाब से भी टेम्परेचर को लेता है और एक करता है। और कल हमने एक चीज देखा था दोस्तों, आपको नहीं या, नहीं याद होगा तो मैं बता दूं अगर क्या था वो। तो नॉर्मली क्या होता है कि हॉट ऑब्जेक्ट जो होता है वो हीट को लॉस करता है, ठीक है ना। हॉट ऑब्जेक्ट क्या करता है, हीट को लॉस करता है, और जो कोल्ड ऑब्जेक्ट होता है वो हीट को क्या करता है, गेन करता है, यानी कि लेता है। तभी तो वो ठंडा ऑब्जेक्ट धीरे धीरे नॉर्मल टेम्परेचर पे आता है क्योंकि वो हीट को एब्जॉर्ब कर रहा है, और ठंडा ऑब्जेक्ट जो होता है, सॉरी गर्म ऑब्जेक्ट जो होता है वो धीरे धीरे ठंडा होता है क्योंकि वो हीट अपना जो होता है वो लूज कर रहा है। तो ये एक तरीके से बैलेंस होना जरूरी है, जिसको हम लोग बोलते हैं heat exchanging property. Heat exchanging होना बहुत जरूरी है, नहीं तो हमारा टेम्परेचर उधर का उधर ही रहेगा। कोई एक चीज गर्म होगा तो दूसरा, दूसरा चीज ठंडा हो जाएगा, तभी तो बैलेंस बना रहेगा। तो वो बैलेंस बनाना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो यही था दोस्तों हमारा किसके बारे में बात, जो कि था हमारा थर्मामीटर के बारे में, ठीक है। क्लियर है दोस्तों? तो पूरी उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको क्लियर हो गया होगा। अब एक छोटा सा टॉपिक और रह गया दोस्तों, उसको करा देते हैं, फिर हमारा आज का लेक्चर को भी स्टॉप करेंगे, फिर हम लोग जल्द से जल्द कोशिश करेंगे कि आपके सामने अगला भी लेक्चर लेकर आ जाए, ठीक है। तो ये हो गया हमारा थर्मामीटर। उम्मीद करता हूं कि हर एक चीज आपको बहुत ही डिटेल्ड में हर एक चीज समझ में आ गया होगा। बस आपको ऐसे ही मन लगा के जो भी हम पढ़ाते हैं दोस्तों, आप कंसेप्चुअल नॉलेज सीखते रहोगे तो जरूर से आप लोग अपने स्कूल में जब ओपन हो जाएगा तो जरूर से आप अच्छा मार्क्स निकाल सकते हो और अच्छे कंसेप्चुअल नॉलेज गेन कर सकते हो, और जो कि आपको भविष्य में काम आएगा, ठीक है ना। रट्टा नहीं लगाना है दोस्तों, भविष्य में का आपको नॉलेज गेन करना है ताकि आप ऐसे ही आगे बढ़ सके, आगे लोगों को पढ़ा भी सके, एंड साथ ही में आपका कंसेप्चुअल नॉलेज कि मेरे पास नॉलेज है, मेरे पास रट्टा वाला नॉलेज नहीं, मेरे पास नॉलेज है, रियल नॉलेज है, कंसेप्चुअल नॉलेज है, वो होना चाहिए दोस्तों, ठीक है। तो एक और बात कर लेते हैं दोस्तों, एक और टॉपिक है जिसका नाम है यहाँ पे स्पेसिफिक हीट, ठीक है। तो ये एक्चुअल में टॉपिक जो है ना, ये आपको टेंथ में पढ़ना होता है, लेकिन यहाँ पे एक छोटा सा पार्ट है हीट का, इसके लिए दिया हुआ है स्पेसिफिक हीट। बहुत ही अच्छा टॉपिक है, इसको समझने की जरूरत है, बहुत ज्यादा ध्यान से समझने की जरूरत है। स्पेसिफिक हीट का मतलब क्या होता है कि the amount of heat energy required to raise the temperature of an object. मतलब कोई भी एक ऑब्जेक्ट है, कितना अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी की जरूरत है मुझे कि वो ऑब्जेक्ट का मुझे हीट करना है या फिर वो ऑब्जेक्ट को कूल करना हो। तो यानी कि कितना अमाउंट ऑफ हीट मुझे चाहिए बढ़ाने के लिए या फिर कितना अमाउंट ऑफ हीट की जरूरत है मुझको घटाने के लिए, डिक्रीज करने के लिए। तो ऐसे चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी बोलते हैं। यानी कि the amount of heat required to increase the temperature of unit mass of one substance by one degree. एक डिग्री से अगर मुझे बढ़ाना है उस चीज को हम लोग बोलते हैं क्या, स्पेसिफिक हीट। तो आपको ये चीज याद रखना है कि कोई भी टेम्परेचर है, सॉरी कोई भी ऑब्जेक्ट है, उसका मुझे एक डिग्री सेल्सियस इंक्रीज करना है, तो कितना अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी की जरूरत है उसका एक डिग्री बढ़ाने के लिए, तो वो चीज क्या है उसके लिए, स्पेसिफिक हीट है उसके लिए, ठीक है ना। एक होता है स्पेसिफिक हीट और एक होता है स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी भी होता है, वो हम लोग आगे फ्यूचर जब स्टैंडर्ड में आप जाओगे, नाइन टेंथ में जब जाओगे, वो आपको स्टडी करने मिलेगा। और इसका यूनिट की अगर बात करें, पहली बात तो सिंबल बता देता हूं, इसका स्पेसिफिक हीट का एक सिंबल होता है जिसको हम लोग डिनोट करते हैं सी से, कैपिटल लेटर सी से डिनोट करते हैं, स्मॉल लेटर सी से भी डिनोट करोगे तो भी चलेगा। सिंबल हो गया। वही हम लोग बात करें इसका एसआई यूनिट जो होता है, ठीक है ना, अगर आपको कोई पूछ दे कि स्पेसिफिक हीट का एसआई यूनिट बता दो, तो एसआई यूनिट जो होता है स्पेसिफिक हीट का वो होता है जूल पर केजी डिग्री सेल्सियस। तो जूल पर केजी डिग्री सेल्सियस ये होता है इसका एसआई यूनिट। और वही हम लोग बात करें इसका सीजीएस यूनिट, ठीक है ना, जो सेंटीमीटर ग्राम सेकंड का यूनिट होता है, सीजीएस यूनिट की अगर हम बात करें तो सीजीएस यूनिट होता है बस जूल की जगह पे क्या आ जाएगा, कैलोरी आ जाएगा, केजी की जगह पे ग्राम डिग्री सेल्सियस आ जाएगा, और कुछ फर्क नहीं है यहाँ पे। And last but not the least इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो फॉर्मूला हम लोग सीखेंगे आज के दिन, एंड फिर इसके ऊपर जो भी न्यूमेरिकल्स होगा या फिर एग्जाम्पल होगा वो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में करा देंगे, एंड ये पूरे चैप्टर को खत्म करने की कोशिश करेंगे। तो एक फॉर्मूला आपको याद रखना, लेट सपोज मैं अगर मानता हूं कि मेरा जो स्पेसिफिक हीट है वो क्या है, क्यू है, ठीक है ना, कि the amount of heat energy जो मुझे चाहिए, लेट सपोज मैंने मान लिया कि जो भी मेरा अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी है वो मेरा क्या है, क्यू है, Q, Q for amount of heat energy. तो क्यू को मैंने माना यहाँ पे अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी, तो यहाँ पे हम लोग एक फॉर्मूला बना सकते हैं इसका, जो कि होता है M multiply by C multiply by delta T. ये फॉर्मूला होता है, ये फॉर्मूला आपको लर्न कर लेना है, याद कर लेना है, हर एक चीज का मतलब यहाँ पे बता रहा हूँ कि ये फॉर्मूले का मतलब क्या होता है। अब Q मतलब क्या है आपका, मैंने बोला कि हीट एनर्जी कितना अमाउंट ऑफ चाहिए बढ़ाने के लिए, तो हम लोग Q से डिनोट करेंगे। M मेरा जो भी रहेगा मास रहेगा, जो भी ऑब्जेक्ट के लिए कर रहे हैं हम लोग उसका मास रहेगा। C मेरा क्या है, स्पेसिफिक हीट, यानी कि कितना अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी चाहिए, तो स्पेसिफिक हीट हो गया। और delta T is nothing but क्या होता है, इसको यहाँ पे एक और फॉर्मूला लिख के दिखा दूंगा, M multiply by C multiply by, और डेल्टा टी के जगह पे लिखेंगे हम लोग T final minus T initial, यानी कि जो टेम्परेचर होता है एक फाइनल टेम्परेचर होगा उसका और एक इनिशियल टेम्परेचर होगा, दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमें डेल्टा टी मिल जाएगा, यानी कि final temperature minus initial temperature को माइनस कर दो, सी से मल्टीप्लाई कर दो, एम से मल्टीप्लाई कर दो, तो हमारा अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी जो है मिल जाएगा हमें। ठीक है दोस्तों, तो क्लियर है। तो पूरी उम्मीद करता हूं कि आपको ये पर्टिकुलर चीज भी बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो आज के लिए इतना ही था हमारे इस लेक्चर में, जिसमें हमने बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज पढ़ा। सबसे पहले तो हमने आपको न्यूमेरिकल बताया किस प्रकार डिग्री सेल्सियस या फिर डिग्री फ़ारेनहाइट में अगर दिया हुआ चीज है उसको सेल्सियस में एंड केल्विन में कन्वर्ट कर सकते हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है और उसके ऊपर एक क्वेश्चन डेफिनेटली आपके एग्जाम में पूछ सकता है, करेक्ट है, क्योंकि कन्वर्जन वाला आता ही आता है। सेकंड चीज हमने देखा कि थर्मामीटर क्या होता है, उसका कंसेप्ट क्या होता है, कौन कौन से टाइप के होते हैं, क्लिनिकल, लैबोरेटरी वाले एंड डिजिटल होता है, ये सभी चीज आपको मैंने बता दिया। एंड साथ ही में हमने पढ़ा एक टॉपिक जो कि बहुत बेहतरीन माना जाता है, स्पेसिफिक हीट क्या होता है, उसके फॉर्मूले, उसके यूनिट्स एंड फॉर्मूला, ये सब चीज मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। तो पूरी उम्मीद करता हूं आपको ये लेक्चर जो है हमारा आज का समझ में आ गया होगा। जल्द मिलेंगे हमारे अगले लेक्चर में, लेक्चर नंबर थ्री भी लेकर आऊंगा एंड ये पूरा चैप्टर जो है उसमें कंप्लीट कराने की कोशिश करूंगा। ठीक है दोस्तों, तो कैसा लगा है हमारा आज का लेक्चर वीडियो दोस्तों, प्लीज हमें कमेंट करके बताना है और अपनी राय और सजेशन जरूर से देना है दोस्तों। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग के साथ, फटाफट से शेयर करो। बहुत मेहनत करके वीडियो बना रहे हैं दोस्तों आप लोग के लिए, तो फटाफट आपके सपोर्ट की जरूरत है, तो वीडियो को बस शेयर करो टू द मैक्सिमम पीपल, लोगों को बोलो देखे वीडियोस को और आगे शेयर करें। एंड चैनल पे न्यू हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.